नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों के लिए मैं जो है सेकंड पारी की आंसर की लेके आ गया हूँ जो कल पेपर वाता सेकंड पारी का दोस्तों बहुत सारे विद्यारती कमेंट कर रहे हैं कि सर जो है हमें सेकंड पारी की आंसर की प्रवाइड करवा दीजिए तो मैं अभी प्रसंट जीके के जो हमने करवाई थे वहां से आये दोस्तों आप खुद देखेंगे आंकों से कि मैंने 36 वीडियो करवाई थी आपको वहां से सारे के सारे प्रसंट आये और एक और बात बता दो आपको जो विद्यारती CET की तयारी कर रहे हैं वो हमारे साथ आज से जुड जाना चलिए पहले प्रसंट से सुरू करते हैं पहला प्रसंट ने राजस्तान की 20 वी पसु गणना के अनुसार निम्र में से कौन से जीले में मविश्यों की संक्या सरवच तरते इस्तान पर मविश्यों की संक्या किस जीले में तो आप लोग इसका फटापट से कमेंट कर के बताएंगे जल्दी से एक सब का कमेंट आना चीए तो इसका जवाब हो जाएगा बाड मेर क्या होगा बाड मेर हो जाएगा चलिए दोस्तों मैं क्यूशन डारेट क्यूशन आँसर बताऊंगा ठीके ना इसका सोलिशन अभी नहीं बताऊंगा मैं बाद में सारा करवा मंत्री तो राश्तान संका जो प्रदान मंत्री ता गोकुलाल असावा ता मेत-मेत के छोड़ूंगा मैं Geira Next Person सामानने सूत्रे bell dho क्या हो सकता है तो क्या हो सकता है ने कार्बक प्रक्षरी रात ऑंसर हो जायाएगा और मुझे कमेंट कर करके बताना मैं आपको total कितने परसंटों का solution करवाने वाला हूं 84 का मैं केवल 16 परसंट चोड़ूंगा वो गनीत के हैं ठीक है न वो छोड़ रहा हूं 84 परसंट बताऊंगा आप बताना कितने परसंट सही आपके राजस्तान के किस जीले में यूरेनयम प्रोजेक्ट इस्तावित किया गया है तो यूरेनयम प्रोजेक्ट कहां पर इस्तावित किया जा रहा है दोस्तों सीकर हो जाएगा क्या हो जाएगा इस परसंट का जवाब सीकर आपका सही जवाब हो जाएगा नेक्स्ट परसंट आप आप लोग फटा फट से कमेंट करके बताइए जल्दी से जल्दी कमेंट करिएगा फटा फटा न अची है आंसर आप लोगों का जल्दी जल्दी दीजेगा इसका आंसर क्या तो बहु estéरी आंसर दे रहे हैं यहाँ पर तो इसका सभी जवाब आ चुका है आप सभी लोगों का क्या हो जाएगा जेसल मेरिस का सभी जवाब हो जाएगा चलिए नेक्स परसन की तरह बढ़ते हैं ये रहा अमलगन मिसरदात हुए जो अमलगम है वो किसकी मिसरदात हुए तो आपका बताईएगा पटाफट से चल्दी से एक बताईएगा तो क्या हो जाएगा लेड अमलगम क्या किसकी में सिर्दात हुए अमलगम तो अमलगम क्या हो जाएगा लेड और टिन की किसकी लेड और टिन आपका राइट आंसर हो जाएगा चलिया नेक्स प्रसेंट चंग नर्ते राजस्तान के सेत्र में समंदिते हैं चंग नर्ते राजस्तान के किस सेत्र से समंदिते हैं चंग नर्ते दोस्तों सेका वाटे से समंदिते हैं आपका याद रखना है चंग नर्ते नेक्स प्रसेंट निमले कित्विस्तानों में से किसे तामरवती नगरी के नाम से दोस्तों तामरवती नगरी के नाम से पूचा गया है और मैंने ये परसंद सारे के सारे जो जीके के जितने भी परसंद आ रहे हैं मैं अभी जो सेतिस किलासे मेंने करवाई है उनमें आपको चिला चिला के बताया था चिरपटोरी क्या है तो चिरपटोरी है क्या है साड़ी है दोस्तों क्या है चिरपटोरी एक साड़ी है चिरपटोरी क्या है साड़ी है दोस्तों और मैंने ये भी बताया था आप लोगों को क्यूशन राश्टे बकरी अनुसंदान केंद्र राश्टे बकरी एंड बेड प्रिया आएगा और बागवानी आएगा और बक्री और बेड़ आएगा इन्हें से पक्का क्यूशन आएगा तो पस्ट सिफ्ट में काजरी आया और इसमी आया दोको मैं जो बात बोलता हूं वो पक्का आता है इसलिए यह दिसीटी की तैयारी कर रहे हैं तो आज से मैं सीट युद्सटान के किस जीले में सरश डेरी 萌तर ऑगस 2020 को अपनी सवण जैंती मनाई है तो अजमेर की जो पदमा डेरी है उसने कोई बहुत जाएगा आजमेर किया तो पदमा डेरी होगा यÈ जेपूर दोस्तों टोड़ा सा कंप्यूजन है तो जादा सही सका आंसर बेट रहा है जेपूर ठीक है ना जेपूर इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है ना जेपूर आप इसका आंसर लगा सकते हैं 90% सही आंसर है जैपूर ठीक है ना चलो अगला क्यूशन आप लोगों के लिए क्यूशन है राजस्तान स्वास्ते विबाग राजस्तान स्वास्ते ने उसका अभियान रखा है इनोंने तो 2025 तक कब तक रखा है 2025 तक का लक्षे रखा है नेक्ट क्यूशन किस तामर पत्र से रानी करमावती के जोहर का पता चलता है तो किस से पता चलता है तो पुर तामर पत्र से पता चलता है किसका रानी करमावती के जोहर का तो दोस्तों य के हैं कि मैंने जो पढ़ाया था उन्हीं में से सारे क्विशन आ रहे हैं मैं गणीत वाले छोड़ रहा हूं ना गणीत के बाद में कर लेंगे थोड़ी देर बाद दोस्तों अभी मैं सुबसबस उठते हैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों मैंने सोचा की मेरे बाई भाई Physics के लिए यह नहीं वीडियो बनाया कि जो जनन की विदी क्या है सुबह तो दोस्तों मुख वाया था कौन सा इस्ट वाड़ा तो उसकी तो मुख लंती तो दोस्ते से सारे कुशन बतलब कितने सिंपल क्यूशन आ दोस्तों आप सोच लीजेगा और एक ही पेटर्ण पर खंड़न हो जाएगा इसका क्या ओजाएगा खंड़न अगला कुशन साइंस तो हमने करवाया नहीं था हमने तो आपको जी के जी के करवाया था राज़्तान में कहां अकबर का किला है मैंने आप से बोला था अकबर का क सरब बता हैं सारी जानकार्यां यह कहां ठील किसने ओक चामार्रट कर हो जाएंग प्रसिद्द चित्रकार साइब राम कि चित्र कलाद थे से समंदित है तो साइब राम जो है वो समंदित है दोस्तों इश्वरेशिंग की इन्होंने आदम के प्रतिमा बनाई थी वो जेपुर शेली से समंदित है साइब राम नेक्स्ट क्यूशन निमलिकित में से कौन सी नदी नहीं है समिलित नहीं है बताए बताए बनास चंबल की सायग नदी है बनास की बेड़ सायग नदी है लूनी की जो है सूकडी सायग नदी है जबकि काली सिंद की गलत है कोटारी तो कोटारी काली सिंद की नहीं है और आपन सही जवाब हो जाएगा अगला क्यूशन आप लोगों के लिए चलिए यह रहा यह रहा क्यूशन एते नोल के ओदेगी करण उतपादन है तो किस सुक्समजीवी का उप्योग किया जाता है तो किस सुक्समजीवी का किया जाता है तो आपका सही जवाब हो जाएगा चलिए ये रहा आपके लिए अटरस्तावन की करांती के समय राजपुताना के एजेंट गवर्नल एजी जी एजेंट जो गवर्नल फुचा गया है नहीं कि आप से वहां के पॉलिटिकल एजेंट तो क्या हो जाएगा जोर्ज लॉरेंज शाब का सही जवाब फिट बेट जाएगा बजाज सागर बढянध मैं चिला चिला के बोलता था बजाज सागर बजाज सागर बढद आप लोगो एस सुना नहीं होगा सुना होगा तो सही आँ सरे सबसे लंबा बढद है पड़ और बेरोजी तो इस प्रकार ये इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी विद्यारतियों ने ओप्शन नमबर दो लगाया होगा तो सही है एकदम चिंता मत करिए चिंता मत करिए बिल्कुल सही हंट्रेट परशेंट देखो अगला क्विशन सीता माता वने जी अब्यार करो केरियों सर आपने बता दिया था परताब गड़ो जाएगा अगला क्विशन नमन में से कौन सा युम सही समयलिक नहीं है तो तामबा दोस्तों सिंगाना सिंगाना में मिलता है बिल्कुल सही है और आपका अबरक जोस्तों जाम सर में नहीं मिलता बाई जाम सर में नहीं नहीं मिलता, तो ये तो क्या हो गया, गलत हो गया मेरे दोस्त, चले नेक्ष परिसेंट कि उसें ने, निमलिक कि आमेर के सासको में से किसने तीन मुगल बादसाओं का, मुगल दरबार में भी मेला आत के बोलता था, कि शेवा करो मेवा पाओ तो एक ऐसे सासकते जिन्होंने बहुत ज़्यादा सिवा करी तिन सास को की ऐसे बें चिला चिला के नहीं बोलता था आपचे बोलता था ने तो वो क्या हो जाएंगे किने उन्हें की ती शेवा और मेवा पाई थी आब भी बता दो वक्ते मिर्जा राजा जैसिंग तो दोस्तों यह से बोलाता ने मैंने कि मेवा करी थे और सिवाप मेवा पाई थी अगला question माई नदी के बाएं किनारे की साइक नदिया तो दोस्तों माई नदी के बाएं किनारे की साइक नदिया दो नदिया है दोस्तों अनास भी है और चाप भी है तो यह दोनों option है तो यह person क्या होगा डिलेक्ट हो जाएगा आपका तो दोनों नदिया दोस्तों बाएं त सिरव से मिल्थि ये लेव्ट साइड़ से मिल्थी ये चलो जाएं फड द्चीट्रन के लिए जाना जाता है फड चितरों के लिए सापूरा जाना जाता है तो अगला प्रस्ण क्या हो का दोस्तों अगला परसने किस जील का निर्मान अट्रहसो एक्राण मा बाण में के दोरान अकृम कारे के लिए कर वह कर वाया गया था दोस्तो पते सागर जील काषबर्ट सेar स्वाई किसका फाई सागर जील का किसका फाई सागर जील आपका सही जवाब हो जाएगा नेक्ट क्यूशन नेक्स क्यूशन आप लोग उगले देखे चलिए यह रहा अगला क्यूशन राजस्तान के पहले आईरवेदी चिकिस्था स्वास्ते और कल्यान केंद के आदार सिला मुक्यम नौर में रखी थी कहा है और के लिए मैं जान में मैं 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 चिला कि बोलता हुम से कि मेंजा बन्ध कोटारी नदी पर है बीलवाड़ा में यह बता एता है नियूशन निम्रमें से कौन सा टार वाला वादे अंतर नहीं है अब कौन जुता हैं तार वाला वादे अंत्रे नहीं है इसका जवाब आप भिटापड से सभी सब्सक्राइब करहें और दोस्तौ था नहीं होता तार यह था अग्ला đगले कुष्ण रानुन वाहं चौन्त कर पोक्षिंदद संस्तापह कों थे हैं थो और गौरबंद गौरबंद नाम आते आप सभी को पता है कि आना चीं परियोजना में निम्र में से किन इस्थानों को विंड एनर्जी फॉर्म प्रोजेक्ट के अंतरगत पावं उडजा में मांकस संसरग है तू चुना गया है तो क्या हो जाएगा जेसल मेर देवगड और फलोदी जेसल मेर देवगड और फलोदी इसका सही ज़वाब हो जाएगा अगला किशन 2015 में रजस्थान के कौन से जिले में तो पतम निउनतम तो दोस्तो जोदपुर में था और दित्ते दोस्तों चूरु में, तो इसका जवाब क्या होगा, आपका मिनमाब सवाल है, तो चूरु इसका सही जवाब हो जाएगा, एधी एक समांत्र, दोस्तों मेत का किशन छोड़ देता हूँ, मैं बाद मेत का करवाओंगा, तोड़ी देर बाद मेत का भी करवा योजना क्या कर दिया मातमा गांदी जन भागेदारी योजना कर दिया गया है केल्सियम सुपर पास्पेट में आता है तो केल्सियम सुपर पास्पेट क्या काम आता है तो और को खाद बनाने में काम आता है केल्सियम पास्पेट अगला क्यूशन वरक्स जो खेर जो खत्ता इसे निकाला जाता है मैंने आपको बताया था खेर नहीं कि खत्ता दोस्तों खतोड़ी जन जाती से क्या करती है निकालती है कहां से खेर वरक से तो यह तुम्हें सारी चीज़ें आपको लोगों को बताया था तो बिल्कुल आप लोगों को यादी होगी है तो सारे राष्ट सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छा क्यूसन है जोदपूर हो जाएगा सब जोदपूर लेकर जाते हैं हमारे मुख्यमंत्री जी क्योंकि इनका मुख्यमंत्री गाउं है जोदपूर अगला की चलते हैं कि किराडू का सो में सुवर मंदिर किस इस्तापत्य कला से समन दिते हैं तो यह गुजर प्रतियार इस्तापत्य कला से समन दिते हैं निम्र में से कौन सा सही समयलित नहीं है तो दोस्तों नाचना सभी को पता है उटकी है और गोमट ये भी उटकी नसल है तो आपका अंसर क्या ह लिखा हुआ निर्दारित कर पटारे क्या है एक परकार का करे जो कि पटा में लिखा हुआ निर्दारित कर है अगला क्यूशन और बहुत अच्छे-च्छे क्यूशन आये थे दोस्तों आप लोगों ने कर दिया होगा बहुत बढ़िया मैंने करवाय था आपको जीके तो जी सब्सक्राइब अगला कि लिए चलिए नेक्ष्ट्राशन की तरफ दोला시는 करसंब दोला मारूरा दोवा के रचिता कोन है कवी कलोल कोन हो जाएंगे कभी कल़ुथ सैसेदा स्वूंती्लाब हो जाएगा चृला चृला केше बलाओ कलो कलोल ऐ छेपुर् GUY किया का निर्मान किस रासन में हुआ था तो यह भी मैंने बताई था कि इस सवाई प्रताब सिंग ने और यह कृष्ण बगवान के मुकट के समान दिखाए देता है और इसके वास्तुकार को कद करती है तो कितने का 55000 रुपे आपका सधी जवाब हो जाएगा अगला क्विशन आप लोगों के लिए निमलिकित में से कौन सा है केंद्रे प्रवर्ति की माप नहीं है तो केंद्रे प्रवर्ति की माप इसको छोड़ दीजे दोस्तों अगला है बनास नदी तीन नदियों का संगम निर्मान करती है बनास बेड़च और मेनाल तिनों नदिय दिया मिलकर के त्रिमेन एक संगा में बनाती है नेक्स्ट परसंट आप लोगों के लिए यह रहा बताईए निमलिकित में से किस बदार्त का सो परशेंट पुन पुनर निमुकरन किया जासे रहने कि दुबारा रीशाइकल किया जा सकता है सो परशेंट वो किसका कर सकते ग्ल अलग अलग हो सकता है सब कुछ अलग हो सकता है परपरंदू परमानु करमांग क्या होगा समान होगा होगा के नहीं होगा बिलकुल दन्ना बगत गुरु कोन थे दन्ना के बगत गुरु कोन थे तो कोन थे रामा नंजी थे दन्ना के बगत गुरु जी थे दोस्तों रामा नं नहीं थे अगला क्युशन राज्चान राजिका परतम विसविद्याले जिसने आठ आठी जन्वरी 2020 को अपना पिछित्रवाइस था अपना दिवस मनाया तो वो राजस्तान विसेविद्याले राजस्तान इनिश्टी ने मनाया था ने क्यूशन एकट क्यूशन एक ऑनोन के पढ़नेता, एकी आनुलन के पढ़नेता मोतिलाल तेजावत हो जाएंगे, बगत आनुलन के पढ़नेता पूछे तो गोविंद गुरू हो जाते थे, ठीके न, एकी आनुलन मोतिलाल तेजावत, सही है न, बहुत बढ़िया, जीवास में इधन नहीं है, तो जीवास में इध कादमी जल्दी शेख बताईएगा फटापट से कमेंट करके रास्तान संगीत नाट का कादमी जल्दी शेख आंसर आजना चीए सभी विद्यारतियों का फटापट से मैं तोड़ा सा आजना इंतजार करूंगा देके आप आंसर दे पाते हो या नहीं ठीक है ना जल्दी से एक आंसर दे दीजिए पटापट से आंसर आणा चीए आप लोग होगा तो इसका सही जवाब हो जाएगा जोदपूर क्या हो जाएगा जोदपूर सही हो जाएगा अगला उड़्जा का इसा ही मात्रक जूल होता है सभी को बताए तो ठीक ना चलिए नैश्परसर की तरह बढ़ते हैं नैश्परसर यह रहा हर सत्माता का मंदिर सभी को बताए हर सब्सक्राइब उसके लाव राजस्तान का जो एक मात रुतपदक है यह बहुत सारे चीजे में आप लोगों को बता दीती वागड की मिरा तो ये भी बिलको सिंपल मैंने बता दूया है आपको ये भी गवरी भाई हो जाएगा राजस्तान की कुल सीमा मैं आपको चिला चिला की बोलते से चित्र बिना मना कि कि यहां से किसुन आएगा तो 6920 किलो मेटर हो जाएगी कुल सीमा की बात करें यानि के राष्टे और अंतर राष्टे दोनों की मिलाकर की बात करें तो इन्सरी के बात करें लुख 1450 अंतरराश्टे बात करते 1070 जबाब हुग जाए गाउन शटी सो 20 किलो मेटर अगला किशन पूंदी रियासत के बरड किशारा ना रोन नेता कौन ते थैं तो पूझ तो नेस के नइन्व राम सर्माथे इक उने नेन्ु राम सर्मा अग्ला बिजी क्सका शायतेकार का उपनाम ता तो बिज्जी किसका सायभनान ता बिज्जी से विजे DNA के किरियात्मा खंड को कहते हैं तो DNA के जो किरियात्मा खंड होता है उसको क्या कहते हैं जीन कहते हैं क्या कहते हैं जीन कहते हैं सरीता मोर समंदिते बताइए सरीता मोर समंदिते किस से बताइए फटापड से सरीता मोर समंदिते फटापड से कमेंट आना चीए सबी का वाटर होल गणना दो जार बाइस के अनुसार जालाना एवम आमागड तेंदुआ रिजवर में तेंदो की आबादी में परतिशत वर्दी हुई तो कितनी परतिशत 43% की वर्दी हुई की ओम का संबन्द मान सकते हैं आप तो वह क्या हो जाएगा करनिया क्या हुज्जर जायेगा और ये वेश्ट रिसाइकलिंग पार्क बनाया जाएगा बजर दो जार बाइस तेविस के अनुसार कान पर बनाय जाएगा जगदीब जगदीब दनकट जो कि जुन-जुनु के राजस्तान के रहने वाले हैं बारत के उपराष्ट पती है तो चोदवे नमबर के क्या हो जाएंगे वह क्या हो जाएंगे यह आपका सही फिट जवाब होना चीह है अगला क्विशन चलते हैं कुछ लाश्ट परसन के ब सतन्तर बावनी की रचना आ यह दिए नेकस्ट नेक्स लिए रार। से आज आ गया देखो मतलब कली आ गया था आपके यह तो देख सकते हैं यहाँ पर जो परसंद मैंने करवाई सारे के सारे आगे राजस्तान में राजस्व बोर्ड की स्थापना तो राजस्व बोर्ड की इस्थापना करेती वह 1949 में की गई थी राजस्व बोड की तो दोस्तों आप कमेंट करके बताईए कि आपके जो 85% मैंने में नहीं करवाएं में आपके कितने परसंट सही आ रहे हैं ठीके ना दोस्तों मैं मिलता हूं नई वीडियो के साथ और जो सीट की तैयारी कर रहा है उसके लिए आज से क्लासे मिलना सुरू हो जाएगी तो सीट की जो तैयारी है उसमें चार चान लगाने आप लोगों को चाहिए जनवरी में चाहिए फरवरी में आपकी सीट की एक्जाम ग्रेजवेट हो या 10 प्लस 2 ठीके तो दोनों के लिए अब रामबार्ण साबित हो जाएगी ऐसी क्लास मे नई वीडियो के साथ और आपके कितने नंबर आ रहे हैं कमेंट कर किया आप जरूर बताइए ठेंक्यू